Good afternoon everyone, welcome to my class. Exercise 7.2 type number 4. Find the integral e की power 2x minus one upon e की पावर 2x plus 1. अगर इस क्वेश्चन को हम डायरेक्ट करना चाहें तो अगर मैं इसको टी लेता हूं तो मेरे पास ये नहीं आने का, इसको टी लेता हूं तो मेरे पास ये नहीं आने का। इट मीन्स सब्स्टिट्यूशन मेरा सुटेबल इसमें यहाँ पे नहीं है। सुटेबल बनाने के लिए मैंने न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर पार्ट में क्या देखा कि e की पावर x कॉमन है। E की पावर x जब मैंने कॉमन न्यूमिनेटर पार्ट में लिया तो यहाँ e की पावर x ही बचेगा, क्योंकि e की पावर टू एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, e की पावर x इंटू ई की पावर x। यहाँ पे बच्चे बहुत ज़्यादा डाउट में होते हैं कि यहाँ पे सर कैसे e की पावर माइनस एक्स हो गया। तो अगर मैं वन को फोर अपॉन फोर लिखूँ तो कोई डाउट तो नहीं है ना। सिमिलरली अगर मैं वन को बोलूँ e की पावर x अपॉन ई की पावर x लिखूँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। न्यूमिनेटर वाला पार्ट कॉमन आ जाएगा और डिनोमिनेटर का पार्ट न्यूमिनेटर में जब जाएगा तो वो नेगेटिव हो जाएगा। आई थिंक अब आप लोग को समझ में आ गया होगा। इतना करने से मेरे पास न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर पार्ट आए। डिनोमिनेटर को मैंने टी पुटअप किया। पुटअप करने के पास मेरे पास e की पावर x माइनस ई की power minus x d x is equal to d t आ गया। ये वैल्यू मैंने इक्वेशन फर्स्ट में पुटअप करा, उससे डी टी अपॉन टी आया। D x upon x log modulus x होता है तो इससे ये लॉग मॉडुलस टी हो गया। टी की वैल्यू फ्रॉम सेकंड से आपने पुटअप यहाँ पे पुटअप कर दिया और हमारे पास क्या आ गया आंसर। हाँ, बार बार बोलता हूँ प्लस सी लिखना मत भूलना आप लोग। ये तो था हमारे पास टाइप नंबर फोर। अब आया हमारे पास type number five. Type number five एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चंस को भी मैंने क्या देखा कि अगर मैं वन माइनस टेन एक्स को टी लेता हूं तो मेरे पास इसका डिफ्रेंशिएट सेक स्क्वायर एक्स आता है, जो मेरे पास क्वेश्चन में नहीं है, तो वो चीज़ मैं बनाऊंगा। तो वन अपॉन कॉस सेक होता है तो one upon cos square x sec square x हो गया। अब मैंने डिनोमिनेटर को पुटअप किया टी के इक्वल, इसका डिफ्रेंशिएट किया। डिफ्रेंशिएट करने से minus sec square x d x is equal to d t आ गया। It means sec square x d x is equal to क्या आया, माइनस डी टी। ये वैल्यू मैंने फर्स्ट में पुटअप कर दिया, वहाँ से मेरे पास डी टी अपॉन क्या आ गया, टी स्क्वायर आ गया। टी स्क्वायर को मैंने शिफ्टिंग करी न्यूमिनेटर पार्ट में तो वो माइनस में आ गया। आइडेंटिटी यूज किया वही इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की पावर एन, और वहाँ से मेरे पास टी की power minus one upon minus one आया। ये सॉल्यूशन है, माइनस के टू प्लस वन, माइनस के टू प्लस वन, माइनस से ये माइनस कैंसिल हो गया, टी की पावर माइनस वन आया, टी की वैल्यू फ्रॉम सेकंड से यहाँ पुटअप किया और मेरे पास क्या आ गया आंसर। ये टाइप नंबर फाइव है आपका। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपका टाइप नंबर सिक्स है। टाइप नंबर सिक्स में आपका क्या है, ये भी एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है और अच्छा क्वेश्चन है। One upon one minus tan x d x, इसको तो मैं अगर टी लेता हूँ तो मेरे पास कुछ भी नहीं है, सेक स्क्वायर एक्स तो है ही नहीं, तो मैं टेन का एक दूसरा फॉर्म होता है साइन अपॉन कॉस, उससे रिप्रेजेंट करके cos x minus sine x आया, ये कॉस शिफ्टिंग होके न्यूमरेटर पार्ट में चला गया। अगेन मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करता हूँ तो भी मेरे पास सुटेबल नहीं बन रहा है। तो यहाँ पे ये नोट कर लेना पॉइंट कि यहाँ पे क्वेश्चन को मैंने बनाया है, कोई मेथड नहीं है स्टूडेंट। ये टू की मल्टीप्लाई इसमें करी और टू से इसको डिवाइड किया तो टू पार्ट मैंने अलग रख लिया। मल्टीप्लाई करने के बाद टू कॉस एक्स को मैं cos x plus cos x लिख सकता हूँ और मेरे पास कॉस एक्स की जगह साइन एक्स है तो मैं साइन एक्स को ऐड करूंगा, उसी साइन एक्स को माइनस कर दूंगा, मेरा क्वेश्चन यहाँ पे बन जाएगा। ये पार्ट मैंने बच्चों सिर्फ, सिर्फ क्वेश्चन को बनाने के लिए किया है। इससे मेरे पास दो पार्ट आएगा, cos x plus sine x और एक cos x minus sine x. उसको दो पार्ट में मैंने स्प्लिट कर दिया। दो पार्ट में स्प्लिट करने के बाद एक पार्ट मेरा कट गया, वन डी एक्स बचा और एक बचा cos x plus sine x और cos x minus sine x. इसमें से इस डिनोमिनेटर पार्ट को मैंने यहाँ पे टी ले लूँगा स्टूडेंट। टी लेने के बाद मेरे बच्चों माइनस के साइन एक्स कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएट माइनस के साइन एक्स, साइन एक्स का कॉस एक्स होता है। माइनस कॉमन लेने से ये sine x plus cos x d x is equal to क्या आ गया, माइनस डी टी आ गया। उसको मैंने यहाँ पे पुटअप दिया। वन अपॉइंट टू के अंदर मल्टी वन का इंटीग्रेशन मैंने बताया था, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन एक्स होता है, तो ये माइनस के टू लॉग टी आ जाएगा, माइनस के one upon two log cos x minus के sine plus x upon two plus c. ये भी आपका आंसर करेक्ट है, बस इसको पॉजिटिव बनाने के लिए मैंने ये बट प्लस सी लिखना मत भूलना क्योंकि ये आप इनडेफिनिट इंटीग्रल कर रहे हो। टाइप नंबर सेवन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। X plus one x plus logarithm का वाला क्वेश्चन है अपॉन एक्स। अगर मैं इसको टी लेता हूँ तो ये लॉग कभी आने का ही नहीं, तो मैं लॉग एक्स से वन अपॉन एक्स ला सकता हूँ। तो मैंने इसीलिए एक्स प्लस लॉग एक्स को क्या लिया, टी, इसका डिफ्रेंशिएट किया तो एक्स का वन आया, लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स होता है, डी टी का टी का D T upon D x क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट में हो रहा है, तो यहाँ से सॉल्व करके x plus one upon x d x इतने की पूरी वैल्यू मैं डी टी लिख दूंगा, ये फ्रॉम फर्स्ट में पुटअप करूंगा तो वहाँ से t square into d t आ जाएगा, फॉर्मूला लगेगा टी की पावर थ्री, और ये मेरे पास फ्रॉम सेकंड से मैं टी की वैल्यू पुटअप कर दूंगा। अब आपका टाइप नंबर एट, ये भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का ही क्वेश्चन है, एक्स की power three sine tan inverse x की power four one plus x की पावर एट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार आया है। यहाँ पे मैंने इनको तो कुछ पुटअप कर ही नहीं सकते, इनको अगर सब्स्टिट्यूट करें तो हमारे पास ये सब कैंसिल नहीं होंगे। तो मैंने सिर्फ टेन इनवर्स एक्स की पावर फोर को टी लिया और टेन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएट होता है one upon one plus x square. X की जगह एक्स की पावर फोर है तो फोर टू जा कितना हो जाएगा एट, और by chain rule four x का दोबारा हुआ तो फोर एक्स की पावर थ्री आएगा। तो it means आपके पास फोर एक्स की power three one plus x की power eight d x d t आ जाएगा आपके पास। और इतना आने के बाद नेक्स्ट पेज में जो इसका सॉल्यूशन है, X की power three one plus x की पावर एट डी एक्स की जगह हम क्या लिख देंगे, डी टी अपॉन फोर। ये फ्रॉम फर्स्ट में आपको पुटअप करेंगे जो पीछे वीडियो में था। यहाँ से sine t into d t upon four आ जाएगा, वन अपॉन फोर को कॉमन लेंगे। साइन टी का इंटीग्रेशन जैसे साइन एक्स का माइनस कॉस एक्स होता है तो यहाँ पे टी है तो ये हो जाएगा माइनस के कॉस टी, तो माइनस के वन अपॉन फोर कॉस, ये टेन इनवर्स टी की वैल्यू रखिए फ्रॉम सेकंड से। इतने ही टाइप के एक्सरसाइज 7.2 में क्वेश्चन है। मैं इस वीडियो से आप लोग को सिर्फ ये बताऊंगा बच्चों कि आप लोग इंटीग्रेशन जितना अपने आप प्रैक्टिस करेंगे, नंबर ऑफ वेराइटीज़ के क्वेश्चंस करेंगे, उतना आपको नॉलेज में आता रहेगा किस क्वेश्चन को किस तरीके से करना है। तो ये अगर वीडियो मेरी अच्छी लगे तो इसको आप लोग लाइक करना। Okay, have a nice day.